भागलपूर में होटल नवनीत में पुलीस की चापे मारी दो लड़की और दो लड़का गिरपतार नमस्कार मैं हूनी दीजा और आप देख रहें G.S. News भागलपूर में कौतवाली थाना छेतर के MP दुवेदी रोड में अवस्थित नवनीत होटल में पुलीस ने तावरतोर छापे मारी की वहीं इस दौरान पुलीस ने होटल के दो अलग-अलग कमड़ों से चंदन राज और मुहमद एहसान को आपति जनक स्थिती में गिरपतार किया है वहीं पुलीस ने कमड़े से दवाई सहित कई प्रतिबंधित सामान भी बरामत किये हैं पुलीस ने इस दौरान दो लड़कियों को भी देह व्यापार की चंगुल से मुक्त कराया है इसके साथ ही पुलीस ने होटल मैनेजर नंदन कुमार जहा को भी गिरपतार किया है जबकि होटल का मालिक पुलीस को चकमा देकर फरार हो गया इस संबंद में CTSP ने बताया कि दोनों लड़कियों को उसके परिजनों को सौप दिया जाएगा जबकि गिरपतार दोनों अपराधियों को पुलीस देह व्यापार अधिनियम के तहत जेल भेज दिया है होटल का रास्ता छोटा होने के करण नहीं होती है नियमित पुलीस या जाँच भागलपूर के नवनीत होटल में नियमित पुलीस या जाँच नहीं हो पाती यही कारण है कि होटल में मालिक की मिली भगत से ही बड़ी आराम से देहवयापार का गोरख धंदा हो रहा था इस बारे में स्थानिय लोगों की माने तो होटल का रास्ता काफी सांकड़ा है पुलीस की जिपसी भी इसमें नहीं जा सकती इसलिए पुलीस अधिकारी को जिपसी से उतर कर होटल की जांच करना रास नहीं आता भागलपूर के कुछ होटल में सकती के बाबजूद भी थम नहीं रहा देहवयापार का गोरख धंदा भागलपूर के होटल नवनीत में देह व्यापार का ये कोई नया मामला नहीं है इससे पहले भी पुलीस ने तकरीबन तीन मेहने पहले ततारपूर थाना छेतर के होटल गलोडी में पुलीस ने देह व्यापार का भंडा फोर किया था इसी कड़ी में 26 जुलाई को लहेरिया टुला के एक होटल से पुलीस ने देह व्यापार की मामले में मामला दर्ज किया था अब लगातार जो परामिटिक पोस आई भी है और जो शाला का जो पर एसेस्टी सब पोस लगातार जाज कर रही है और हुँ कुछ देख भी रहा है हर इस्टोप कराय पर हर इंप्रीव कोईंट पर फुली सब्बल जोपर टेक कर रही है और शपा बाड़े भी इनकी जाए दसवी वारवी पास बच्चों के लिए सुना रहा अवसर रहना खाना पढ़ना बिलकुल फ्री अभी कॉल करें